करेंगे। Virendra Singh जी हमारे स्टेट हेड इस डिबेट में आ चुके हैं। वीरेंद्र जी, आपसे जानना चाहते हैं कि कांग्रेस bjp के बीच जिस तरह से राजस्थान में रण खुला हुआ है, वैसे ही अगर आप तेलंगाना में देखें तो बीआरएस और कांग्रेस के बीच ज़बरदस्त टक्कर चल रही है। क्या फीडबैक है आपके पास इन दोनों राज्यों का?
देखिए, चुनाव जो है वो समीकरण से और मैसेज से बनते और बिगड़ते हैं। राजस्थान हिंदी भाषी राज्य है, जहां पर बहुत दारोमदार निर्भर है दोनों पार्टियों का, कांग्रेस का और भाजपा का। और चुनाव प्रचार अब वहां समाप्त हो गया है। अब जनता मतदान से फैसला करेगी कि किसकी सरकार आएगी। लेकिन हम लोग जिसको चुनाव में कहते हैं कि बहुत कांटे की टक्कर चल रही है और एकदम नेक टू नेक फाइट है, पता नहीं क्या होगा। कई बार ऐसा परिणाम आता है कि एक तरफा हो जाता है, सफाया हो जाता है लोगों का। बाद में कहा जाता है कि अंडर करंट था, हम लोग समझ नहीं पाए। क्या राजस्थान इस तरह की कोई मिसाल पेश करने जा रहा है? इस तरह का कोई माहौल वहां पर है? ये आने वाले समय में पता लगेगा। लेकिन एक बात मैं ये कहूंगा प्रमुखता से कि जो हिंदी भाषी तीन राज्य हैं, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और राजस्थान, अगर भाजपा को जीत की सबसे ज्यादा संभावना कहीं दिखती है तो वो राजस्थान में दिखती है। और उसके पीछे एक कारण यह रहा है कि हर पांच साल में वहां सरकार बदलती है। पांच साल की एंटी इनकम्बेंसी के बाद जनता उसको रिपीट नहीं करती, दूसरी पार्टी की सरकार आती है और संयोग से अभी कांग्रेस की सरकार है, ऐसे में भाजपा के लिए एडवांटेज बनता है। तो ये एक परंपरागत बात मैंने कही। दूसरी, राजस्थान में भी अमिताभ भूषण जी ने कहा, बहुत अच्छा विश्लेषण उनका था कि गुटबाजी ने कांग्रेस का मैसेज खराब कर दिया, उसको काफी नुकसान हुआ गहलोत और पायलट की लड़ाई का। और ये लड़ाइयां जब हो जाती हैं तो इनके परिणाम अंत में हार के रूप में भी सामने आते हैं और कई सारे स्टेट का भी आप लोगों ने देखा है। तो अगर बीजे अगर bjp जीतती है राजस्थान में और कांग्रेस हारती है तो स्वाभाविक है कि गुटबाजी कांग्रेस को ले डूबी और शायद इसके बाद गहलोत का राजनीतिक सफर भी बहुत लंबा नहीं होगा। पांच साल के बाद उनका सियासी सफर लगभग खत्म के कगार पर होगा और सचिन पायलट अभी युवा हैं, वो आगे लंबे समय तक कांग्रेस की सियासत को निभाएंगे।
देखिए ब्रजेश जी, एक बात और दिखती है कि अगर छत्तीसगढ़ में और मध्य प्रदेश में भाजपा हार गई तो मरहम लगाने के लिए भी तो कोनो राज्य चाहिए। वहां तो कम से कम राजस्थान से तो इतना उम्मीद है कि मरहम लगा देगा थोड़ा बहुत। अभी लोकसभा चुनाव की तैयारी करना है, और राहत अगर आ गई तो फिर ये जो पांच राज्यों के चुनाव हैं, तेलंगाना भी है, सत्रह लोकसभा की सीटें हैं वहां, करीब अस्सी लोकसभा सीटें इन पांच राज्यों से आच्छादित हैं, और यहाँ पर करीब छिहत्तर लोकसभा पे भाजपा का कब्जा है। तो ये एक माहौल तो ये पांचों राज्यों के चुनाव बनाएंगे देश में। लेकिन यहाँ पर एक सवाल ये भी खड़ा होता है कि राजस्थान में जहां कांग्रेस की सरकार थी वहां लोकसभा की 25 सीटों में से पच्चीसों भाजपा जीती। अब सरकार कांग्रेस के और लोकसभा में एको सीट पे खाता नहीं खुला। ये भी विचित्र जनता का मैंडेट है और उसकी सोच है और उसका आशीर्वाद है जिस तरह से वो सरकारों को देती है। तो बहुत सारी बातें ऐसी रही हैं जो तीन तारीख को जब मतगणना होगी तब चीजें सामने आएंगी। लेकिन अभी तो हम लोग कहेंगे कि कांटे की टक्कर है, पता नहीं कांटे की टक्कर है कि एकतरफा मामला है। वैसे जब सौ सीट पे बहुमत होता है तो पिछली बार तो लड़खड़ाते लड़खड़ाते कांग्रेस बची बनी थी, कभी निन्यानवे हो जाए कभी एक सौ एक हो जाए, वो तो चल गई पांच साल सरकार। नहीं तो मध्य प्रदेश में देखिए डेढ़ साल में गिर गई थी। तो अब आप जानते हैं सियासत के समीकरण। खैर सुनिएगा एक साहित्य बढ़िया सा आज दोहा है कि राजनीति की सड़क पर जलने लगे अलाव और मुद्दा गरमाने लगा आया आम चुनाव।
जी
ज्वालाएं उठने लगी लगी चुनावी लाए, और जितने आदमखोर थे सब बन गए दुधारू गाय। और बेकारी बढ़ती गई बढ़ते गए गरीब, पर नेताओं के यहाँ बढ़ते रहे नसीब। और जितनी बिजली राशन मुफ्त में बनवा दिए मकान, और वोटों की खातिर रोज करते हैं कन्यादान।
बहुत शुक्रिया वीरेंद्र जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद ग्राउंड जीरो से अपने इनपुट और।